बचपन से माई छोड़ के परैली चली गईली कई के अनाथ केहू न बाटे जग में सहारा धई दत मथवा पहाड़। सच्चाई तो है क्योंकि पब्लिक का डिमांड आता है ये गाना सुनाइए वो गाना सुनाइए तो मेरे टाइम कैसे कट जाता है पता ही नहीं चलता है।
जीन्स वीन्स थोड़ा सा फट वट गया है, इसका क्या, इस पे क्या कहिएगा?
फट वट गया है गरीब आदमी हम लोग।
गरीब आदमी है।
गरीब अभी तो इंटरव्यू दे रहा हूँ तो कोट पहना हूँ लेकिन कोट मेरे को पसंद नहीं उतना।
अच्छा।
स्टाइलिश में बस शॉर्ट वोट पहनता हूँ मैं बस।
ये ये।
माजा कैसे भुला जइबू माजा कैसे भुला जइबू कि जवन मिलल पहिला का प्यार में माजा कैसे भुला जइबू। तो और मैं फाड़ दिया हूँ पहले ऐसे था इसको निकाल के पूरा फाड़ दिया।
अच्छा। और ज़्यादा मॉडलिंग हो गया।
हाँ और ज़्यादा मॉडलिंग हो गया। कई द जिंदगिया बुझियार ये छठी मैया तोहरो महिमा पार ए छठी मैया तोहरो महिमा पार। छठ का एक सॉन्ग बहुत जल्द आप सभी के बीच आ रहा है गरीब के छठ। आप सबके बीच आ जाई वो सब देखिए और ढेर सारा आशीर्वाद दी।
अच्छा इसको एक्सपोज ना करेगा एक लाइन गा करके।
नहीं गाऊंगा नहीं।
काहे काहे?
विवाद ऐसे ही चलता रहता है bhojpuri में देखबे करते हैं। पवलू तू हमके रोवा के खुश बाड़ू दोसर बहिया पाके। करी ले गुजारिश तनी हो जा मेहरबान।
जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Public Prole Points और फिलहाल अभी हमारे साथ bhojpuri इंडस्ट्री के एक सबसे छोटे और सबसे नन्हे कलाकार arman babu हैं। पहले स्वागत है आपका।
सबसे पहले तो Public Prole Points के जितने भी दर्शक हैं आप सभी को नमस्कार। Thank you so much आपको भी।
आपको बता दूं कि arman babu जो हैं आप महज 12 साल के हैं। 12 साल के हैं ना?
हाँ ट्वेल्व इयर्स।
और 12 साल से के हैं और 5 साल से bhojpuri इंडस्ट्री में काम भी कर रहे हैं।
हाँ।
और आपको बता दूं इनके जो गाना है, इतनी कम उम्र में इनके प्यारे प्यारे गाने आपको सुना, सुन, आप सुने होंगे अगर तो बहुत बड़ी बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं सुना होगा आपने तो मैं आपको बता दूं अभी आपको इस वीडियो में आपको ज़रूर सुनने को मिलेगा। पहले आपको बता दूं कि इन्होंने अपने पहले इनसे जानते हैं कि इनके गाने की शुरुआत कब और कैसे हुई। पहले आप ये बताइएगा कि आपने जिस वक्त अभी आप महज 12 साल के हैं, हैं और उसके बाद आपने गाना गाना शुरू किया, किस कितने उम्र से आपने गाना शुरू किया था?
और लगभग जब मैं सिक्स इयर्स का था तब से मैं गाना गा रहा हूँ।
अच्छा।
और आप सभी के प्यार दुलार से मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ, इसके लिए thank you so much आप सभी को।
अच्छा, तो पहला गाना कौन सा था जब आपने आज डेब्यू किया था bhojpuri इंडस्ट्री में?
पहला गाना मेरा था विधाता काहे बनौला गरीब।
थोड़ा सा एक बार गुनगुना।
क्यों नहीं? विधाता कैसान लिखला नसीब विधाता, कैसान लिखला नसीब। याद नहीं है फुल, बहुत पुराना गाना है यही सॉन्ग।
अच्छा अच्छा हाँ, अच्छा एक एक सवाल सबसे पहले पूछूंगा कि अभी आपने इतना अ, गाना भी गाया, इतना अच्छा अच्छा गाना गाया, और उससे भी बड़ी बात है आपने बोलने का तरीका जो सीखा है, जो बोलने का आपका तरीका है, वो बहुत बड़े बड़े लोग जैसे बात करते हैं, ये कहाँ से आया?
बस गॉड गिफ्टेड है।
गॉड गिफ्टेड है।
हाँ।
अच्छा, अभी जिस तरह से कोई रिपोर्टर आपसे इंटरव्यू करता है तो उनको आप क्या बोलते हैं सबसे पहले?
सबसे पहले मैं बोलता हूँ कि इस चैनल के माध्यम से जितने लोग देख रहे हैं आप सभी को नमस्कार और आपको भी थैंक यू सो मच।
मतलब आपको बता दूं कि जो arman babu हैं, आ, इनका टैलेंट इस तरह से है कि अब जब भी कोई आ, पत्रकार आए या किसी से भी बात करने की जो इनका तरीका है ना, वो आपको लगेगा कोई तीस वर्षीय जो युवक है उनसे आप बात कर रहे हैं। चलिए आपसे फिर अभी इस बात को ख़त्म करते हैं, थोड़ा सा हम लोग बात करते हैं अभी ये जो आपका गाना अभी रिसेंटली आया था, जो आपसे सबसे ज़्यादा आपका वायरल कौन सा गाना हुआ है?
अभी तो बहुत सारा गाना वायरल चल रहा था, लेकिन मैं एक सॉन्ग सुनाऊंगा आप सभी को इस चैनल के माध्यम से। हम्म, कहर कमर कइले बा दिल पमन बौराए लागल, स्वीट स्वीट मुस्कान देखा के कइले बाड़ू पागल। कहर कमर कइले बा दिल पमन बौराए लागल, स्वीट स्वीट मुस्कान देखा के कइले बाड़ू पागल। उसके बाद शिल्पी जी का लाइन था, छोरे होते हैं छी छोरे सबको फूल बनाते हैं, आज इधर देखे छत्तीस से बत्तीस उधर लार टपकाते हैं। यही सॉन्ग था।
वाह, मतलब अच्छा एक चीज़ बताइएगा, आप जिस तरह से अभी अश्लीलता है ना, मैं आपसे इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि आप, आप आपके बात करने का तरीका, आपको नॉलेज भी है bhojpuri का बहुत हद तक, तो मैं आपसे इसलिए सवाल पूछ रहा हूँ क्योंकि कुछ लोग बोलेंगे कि अ, छोटा बच्चा है उससे ये सब सवाल क्यों पूछ रहे हैं। तो आपने अभी तक कोई भी ऐसा गाना गाया है जिससे आप विवाद में हो या फिर आपको बोला जाए कि अरे इतना गंदा गाना गाता है?
नहीं, ऐसा कुछ मैंने किया नहीं है, ना करूँगा मैं कभी।
नहीं करेंगे?
नहीं।
अच्छा, आपका गाना लिखते कौन है?
गाना आ, नारायण जी हैं, जो कि नीलकमल भैया का गाना आया था दर्द दिलों में उठेला सुरौ घरी, उनका लिखा हुआ सॉन्ग है। उसके बाद आ, बाबर बेदर्दी हैं, आनंद जी हैं, बहुत सारे लोग हैं गाना देते हैं।
अच्छा, और जिस तरह से अभी आप bhojpuri के साथ साथ हिंदी भी गाना गाते हैं, एकदम वो भी एकदम पूरा दर्द के साथ गाते हैं।
हाँ, हिंदी गाना भी मैं गाता हूँ।
एक एक जो आपका मतलब मेनली आपके आवाज़ से एक दर्द दर्द भरा गाना जो आप सुनाते रहते हैं लगातार, उसको एक बार गुनगुना दिए।
ओके, मैं सुनाता हूँ। जब तक सांसें चलेंगी तुझको चाहूँगा यार, मर भी गया तो भी तुझे करूँगा मैं प्यार। हो मर भी गया तो भी तुझे करूँगा मैं प्यार। तुझसे लागी है ऐसी लगन, बिरह में जल रहा है ये मन। मैं अधूरा हूँ तेरे बिना, जैसे दिल के बिना धड़कन, जब तक साँसें चलेंगी तुझको चाहूँगा यार, मर भी गया तो भी तुझे करूँगा मैं प्यार।
अच्छा, 12 साल की उम्र में किससे प्यार करना है?
किसी से नहीं, सॉन्ग है फीलिंग वाला।
अच्छा, तो अभी, आ, इस उम्र में जिस तरह से आपका, आ, इतने आप आगे बढ़ रहे हैं, इतना आपको लोग जान रहे हैं, तो क्या, आ, आपको, क्योंकि आप जिस तरह से आपकी उम्र है, उम्र से ज़्यादा बढ़ करके आप बातचीत करते हैं, तो क्या प्यार व्यार के चक्कर में भी तक पड़े हैं?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
नहीं पड़े हैं?
नहीं।
होगा तो बता नहीं रहे हैं।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है।
नहीं। अच्छा, क्यों नहीं पड़े? मतलब उम्र नहीं है या इन सब में इंटरेस्ट नहीं है?
ऐसा कुछ नहीं है, किसको इंटरेस्ट नहीं होता है, लेकिन नहीं देखिए ऐसा कुछ नहीं, लेकिन मैं अभी सोचा नहीं हूँ कुछ।
अरे भाई सोचे नहीं है।
नहीं।
चलिए, इनका कहना है किसको इंटरेस्ट नहीं है।
ना, सही बात है, हकीकत बात है।
अच्छा, आपको इंटरेस्ट है?
इंटरेस्ट है, लेकिन अभी मैंने सोचा नहीं है।
अभी सोचा नहीं है।
हाँ, अब आपको इंटरेस्ट नहीं है?
बिल्कुल, अरे भाई हम तो जो कैमरे के सामने काहे के लिए एक्सपोज करेंगे।
<laughs> हाँ।
<laughs> चलो फिर, आ, और देखिए आपको बताता हूँ सबसे बड़ी बात ना कि, आ, ये महज 6 साल की उम्र से गाना गाना शुरू करते हैं और अभी बारह साल के, 12 वर्ष की उम्र है इनकी, और 6 साल में इन्होंने पूरे bhojpuri में इतना नाम कमा लिया है। अभी तक आपने कितना स्टेज प्रोग्राम किया होगा?
अभी तक मैंने लगभग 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 मतलब उसका तो गिनती ही नहीं है।
लगभग लगभग कुछ
लगभग तो मैं बता नहीं सकता, लगभग दो तीन सौ।
200-300 स्टेज प्रोग्राम, मतलब इस उम्र में। और आपके साथ जिस तरह से आपने लगातार नया नया एल्बम भी आपका आया है ना,
हाँ, एल्बम भी आया है नया नया।
अभी रिसेंटली कौन सा आया था?
अभी रिसेंटली आया था मेरा एक माई के चरनिया में जन्नत बा, और एक आया है आज अ, दिलवा जैसे तोड़ दिया लोग।
अच्छा, दोनों का एक एक, एक लाइन थोड़ा सा गा दीजिए।
ओके। हम्म, हम्म, कपवलू तू हमके रोवा के, खुश बाड़ू दोसर बहिया पाके, करी ले गुजारिश तनी हो जा मेहरबान, दिलवा जैसे तोड़ दिहलू तो जनव ले लए जान।
दिल टूटने वाला गाना, मतलब गाना जितना भी गाना लगभग आता है उसमें दिल टूटने और प्यार का ही रहता है।
मेरा अधिकतर सैड सॉन्ग ही आता है।
सैड सॉन्ग का ही इतना सैड रहते हो?
हाँ, सैड मेरे को पसंद है बहुत ज़्यादा गाना।
अच्छा, सैड सॉन्ग पसंद है, सैड रहते नहीं है ना?
नहीं, रहते नहीं है।
चलिए, और आपने कहा एक माई का भगवान का एक गाना आया था, उनका भी एक बार गुनगुनाइए।
हाँ, वो आया था आ, कि तू ही गंगा तू ही गायत्री, तोहरे गुनवा हम गाए हो, तू ही गंगा तू ही गायत्री, तहरे गुनवा हम गाए हो, तहरा चरनिया के धूली में जन्नत बावे माए हो, तहरा चरनिया के धूली में जन्नत बावे माए हो।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। अच्छा, आ, कहा जाता है कि arman babu जब आ, माइक पकड़ते हैं तो वो लगातार परफॉर्मेंस पे परफॉर्मेंस करते रह जाते हैं, वो कभी थकते नहीं, इसमें कितनी सच्चाई है?
सच्चाई तो है, क्योंकि पब्लिक का डिमांड आता है ये गाना सुनाइए वो गाना सुनाइए, तो मेरे टाइम कैसे कट जाता है पता ही नहीं चलता है।
अच्छा, एक लगातार अभी तक का सबसे ज़्यादा कोई भी स्टेज प्रोग्राम में कितना गाना गाए हैं अभी तक?
गाना का गिनती नहीं है, लेकिन टाइम का गिनती है। टाइम बता सकता हूँ,
मतलब एक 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 कोई प्रोग्राम में मैक्सिमम कितना गाना गाए हैं अभी तक?
गाना नहीं बता सकता हूँ, टाइम बता सकता हूँ मैं।
अच्छा, कितना घंटा?
गाना अब जैसे अगर बारह बजे चढ़ता हूँ तो कहीं चार घंटा भी गा देता हूँ अकेले, कहीं दो घंटा भी गा देता हूँ, कहीं कहीं होता है कि एक घंटा में ही उसके बाद फिर रेस्ट करूँगा फिर गाऊँगा, तो ऐसे होता रहता है।
तो मैक्सिमम कितना एक घंटा लगातार स्टेज पे खड़ा रहना पड़ा है?
आ, चार घंटा पाँच घंटा।
गले का उस टाइम क्या हालत होता है?
हालत तो बिगड़ ही जाता है, लेकिन फिर भी पब्लिक आवाज़ बैठने के बाद भी मैं गाता हूँ लगातार।
अच्छा।
हाँ।
<laughs> देख सकते हैं, मतलब इस उम्र से जिन्होंने जिसने इस तरह का स्ट्रगल किया है और अपने स्ट्रगल से आज इस मुकाम पर है कि यहाँ पर इनके अब हज़ारों और लाखों के अ, संख्या में पत्रकार लोग इनका इंटरव्यू करने, अच्छा इंटरव्यू करने के लिए आते हैं, तो क्या कभी किसी के साथ अश्लीलता पे बहस हुई है?
नहीं, अश्लीलता पे तो बहस हुई ही है, लेकिन अश्लीलता का रहा बात तो अश्लीलता कुछ है नहीं, बस आप लोग के हाथ में अश्लीलता को सुधारना।
हम्म।
आप लोग चाहिएगा तो सुधर जाएगा, अच्छे अच्छे गाने को पसंद कीजिए, बुरा गाना बंद हो जाएगा।
काफ़ी थके हुए लग रहे हैं क्या, ये सच में थके हुए हैं क्या?
नहीं थके नहीं, जैसे नींद मतलब अभी तो आज मेरा खुला, अभी कुछ दिन, अभी कुछ देर पहले मेरा आवाज़ पूरा बैठा था, अभी तो खुल चुका है आवाज़ मेरा।
अच्छा, खुल चुका है।
हाँ।
अच्छा, क- कैसे, अच्छा शेड्यूल क्या होता है, जैसे आ, इतने कम उम्र में सब कुछ मेंटेन करना, कब उठना कब सोना, और अच्छा पापा लोग क्या कितना सपोर्ट करते हैं?
फैमिली से तो मुझे बहुत सपोर्ट मिलती है। और रहा बात टाइमली उठने का, सोने का, खाने का, तो उसका कोई टाइम टेबल नहीं है कि फिक्स नहीं है कितने बजे खाऊंगा कितने बजे नहीं खाऊंगा, क्योंकि कभी कभी एक बज जाता है, कभी कभी दो, कभी कभी रात भर जगे रह जाते हैं, कभी पाँच बज जाता है, भोर हो जाता है, तब उसके बाद वहाँ से फिर गाड़ी का सफ़र करना, गाड़ी में तो नींद पूरा होगा नहीं, गाड़ी में सोते सोते जाएंगे, उसके बाद घर जाके सोएंगे अगर सुबह में तो उठेंगे शाम को।
अरे बिल्कुल, सुबह सोएंगे तो उठेंगे, अरे सारा शाम को। अच्छा, मतलब बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं।
हाँ।
और आपको क्या, आपका एम क्या है आपका, मतलब आगे जा कर के इस bhojpuri में ही रहना है या बॉलीवुड में जाना है?
देखिए अब दर्शकगण भगवान का भगवान का कृपा कहाँ तक पहुँचाए भगवान उनके हाथ में है, आगे का तो भविष्य में बता नहीं सकता हूँ, लेकिन मेरा बस इतना चॉइस है कि आप लोग मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें कि मैं बहुत बड़ा स्टार बन सकूँ।
अच्छा, अभी आपका कोई आने वाला गाना जो भी अभी छठ का, मतलब छठ का समय आने वाला है।
हाँ, छठ का एक सॉन्ग बहुत जल्द आप सभी के बीच आ रहा है, गरीब के छठ, आप सबके बीच आ जाई, रोज सब देखिए और ढेर सारा आशीर्वाद दी।
अच्छा, इसको एक्सपोज ना करेगा एक लाइन गा करके?
नहीं गाऊंगा नहीं।
काहे काहे?
विवाद ऐसे ही चलता रहता है bhojpuri में, देखबे करते हैं, तो नहीं गाऊंगा इसको।
हम्म।
पहले पहले वाला सुना देता हूँ, मेरे एक छठ का गीत आया था।
अच्छा,
हम्म, बचपन से माई छोड़ के परैली, चली गईली कही के अनाथ, केहू न बाटे जग में सहारा, धई दत मथवा पहात, कई द जिंदगिया उजियार ये छठी मैया तोहरो महिमा पार, ए छठी मैया तोहरो महिमा पार। ये सब
बहुत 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 प्यारा गाते हैं। और मैं आपको बता दूं कि <clears throat> ये, आ, ये जो है अभी इतने कम उम्र में अपना गाने की शुरुआत किए हैं और इतने कम उम्र में इन्होंने इतना मुकाम पा लिया। अच्छा, आपका, आपके कितने फॉलोवर है अभी, अ, इंस्टा मतलब सोशल मीडिया पर?
अब सोशल, सोशल मीडिया पे तो अब इंस्टा पे देखेंगे पर्सनली उसका अलग है, अब टोटल फॉलोअर देखेंगे तो टोटल का फॉलोअर तो मुझे पता नहीं है।
अच्छा, इंस्टा पे कितना है?
अभी इंस्टा पे तो अभी नया बनाए हैं हम, हमारा लगभग चालीस हज़ार होने वाला है, चालीस हज़ार होने वाला है।
चालीस हज़ार।
हाँ, यूट्यूब पे आ, मेरा जो पर्सनल चैनल है एक पे तीस हज़ार है और एक पे बारह हज़ार, लेकिन ऐसे ऑल चैनल पे तो कम से कम मुझे बीस मिलियन अड़तालीस मिलियन व्यू है पूरा एकदम।
अच्छा, और यूट्यूब पे? मिलियन,
हाँ, मिलियन में फॉलोअर बहुत ज़्यादा है, लेकिन फॉलोअर पर्सनली यूट्यूब का अलग है, फेसबुक का अलग है, तो उसका उसका बात अलग हो जाता है। लेकिन मेरा फॉलोअर ऑल पता नहीं कितना है, उसका मैं गिनती नहीं कर सकता।
मिलियन में चला जाता है व्यू।
हाँ।
आप देख सकते हैं यहाँ पर arman babu हैं जो कि अभी आपको बता रहे थे कि किस तरह से इनका स्ट्रगल, अ, किस उम्र से इन्होंने शुरुआत की थी और कि अभी जा कर के यहाँ पर, अ, कहाँ पर इनकी जर्नी कहाँ से शुरुआत हुई और कहाँ जा कर के अभी इन्होंने, अ, ख़त्म किया। आपसे arman babu एक सवाल होगा कि, अ, आपका ग-, मतलब मॉडल कहीं ना कहीं सिंगर बहुत अच्छे हैं, ये, अ, जीन्स वीन्स थोड़ा सा फटवट गया है, इसका क्या, इस पर क्या कहिएगा?
हाँ, फट वट गया है, गरीब आदमी हम लोग, गरीब आदमी नहीं, जैसे ये मॉडल ही है एकदम, आ, ऐसा मॉडल चलता रहता है, उसीलिए मॉडल पहना हूँ।
गरीब आदमी है।
इसको तो और मैं फाड़ दिया हूँ, पहले ऐसे था और इसको निकाल के पूरा फाड़ दिया।
चलिए, अच्छा, और ज़्यादा मॉडलिंग हो गया।
हाँ, और ज़्यादा मॉडलिंग हो गया।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और आपको बता दूं कि जिस तरह से ये लगातार,
मेरा जीन्स जल्दी मिलता भी नहीं है कहीं, मैं ऐसे ही जीन्स पहनता हूँ तो मैं बोलता हूँ कि ऐसे जीन्स दिखाइए रफ, तो बोलते हैं कि रफ आया ही नहीं है बच्चे के लिए अभी।
अच्छा अच्छा अच्छा, इस उम्र में इस सब का आइडिया कहाँ से आ जाता है?
हाँ, आइडिया क्या देखता हूँ, मुझे मतलब इस सब का शौक ज़्यादा है।
हम्म।
अभी तो इंटरव्यू दे रहा हूँ तो कोट पहना हूँ, लेकिन कोट मेरे को पसंद नहीं है उतना, स्टाइलिश में बस शर्ट वोट पहनता हूँ मैं बस।
अच्छा, ये, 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 ये सीक्रेट बात है, किसी को बताए थे आज तक?
नहीं, किसी को नहीं बताया था।
पहली बार बताए हैं। और देख लीजिए, कोट पहनते हैं मजबूरी में, क्योंकि इंटरव्यू देना होता है, नहीं तो कोट वोट पसंद नहीं है, मतलब जीन्स और टी शर्ट,
jeans shirt T shirt stylish में चश्मा उश्मा लगा के।
चश्मा वश्मा लगा के।
हाँ,
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और
और मेरा इंस्टा आईडी को आप लोग फॉलो कीजिए, रियल arman babu के नेम से है, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा।
बिल्कुल, और कुछ?
और कुछ arman babu entertainment channel को भी सब्सक्राइब कीजिए आप लोग,
और आखिरी में एक गाना गुनगुना के ख़त्म करते हैं।
क्यों नहीं। आ, मैं एक सॉन्ग सुनाता हूँ आप सभी को नील कमल भैया का।
मजा कैसे भुला जइबू, मजा कैसे भुला जइबू, कि जवन मिलल पहिलका प्यार में मजा कैसे भुला जइबू, मजा कैसे भुला जइबू, कि जवन मिलल पहिलका प्यार में, कि याद आइब रसे रस तोहके, याद आइब रसे रस तोहके, कि जब रहबू अकेले ससुरार में।
चलो, बहुत बहुत धन्यवाद। और अभी आप देख रहे थे Public Prole Points और हम ये हमारे साथ arman babu थे जो कि bhojpuri इंडस्ट्री में अपने एक सबसे छोटे कलाकार कहे जाते हैं और बहुत ही कम उम्र में इन्होंने अपना पूरे bhojpuri में अपना नाम बना लिया है। और फिलहाल इस तरह की और भी अपडेट्स आपको हमारे चैनल पर मिलता रहेगा। अभी चाहूँगा इजाज़त, तब तक के लिए जय हिंद।